अब इसके आगे सत्य की पहचान तो हो गई परंतु शाशन के उच्चतर छेत्रों में इस पश्ट रूप से मतबेत थे यही कारण था कि इसे विवार में लाते समय उपस्थित कठनाईयों पर काबू पाने के बदले इसे भुला दिया गया या जानबूच कर इसकी उपेक्षा कर दी गई अतह सामराज्य को संग्य रूप देने वाली किसी भी योजना का विफल होना निश्चित था क्योंकि संग्य तत्वों को संगठित करने के लिए परियाप्त शक्ती का प्रयोग करने वाली कोई भी ऐसी मजबूत केंदरी सकता नहीं थी यहाँ यहाँ इसमराण रखना आविशक है कि बिशमार्क द्वारा स्थापित जर्मन सामराज्य की परिसितियों से आश्ट्रिया की परिसितिया बिल्कुल भी न थी जर्मनी के सामने शुद्धत राजनितिक परंपराओं के बदलने की केवल एक कठनाई थी बिशमार्क की जर्मनी के पूरे शाशनकाल में एक साजह सांस्कृतिक आधार था कुछ गौड विदेशी विभागों को छोड़ कर जर्मन सामराज्य केवल एक और उसकी एक जाती या समुदाय के सदस्यों से बना था आश्टिया में जन संख्या संबंधी इस्तितियां बिल्कुल भिन थी हंगरी को छोड़ कर विभिन पड़ोसी देशों में पुराने समय में पहले तो कोई राजनितिक परंपरा थी ही नहीं यदि कुछ थी भी तो समय ने या तो उसके सभी निसान मिटा दिये थे या फिर उन्हें धुदला कर दिया था इसके साथ यह वह काल था जबकि राश्रवाद के सिध्धान्त का उदय होना प्रारंब हुआ था और हैब्सबर्ग की राशत्ता से संबंद भिन भिन देशों में उस प्रिवित्ती ने राश्रिय चेतना को जागरित कर दिया था इसलिए भी नव जागरित राश्रिय सक्तियों पर नियंत्रण रखना कठिन था इधर डुवाल राश्रिय की सीमाओं के साथी नए राश्रिय तत्वों का उदय हो रहा था जिनके निवासी उसी या उसी से संबंदित जातिय वर्ग से थे और जिनकी तत्संबंदी राश्रियताओं से मिलकर हैब्सबर्ग सामराज्य बना था जर्मन तत्व की तुलना में ये नए राज्य प्रभाव डालने में अधिक समर्थ थे इस संघर्स में वियना भी लंबे समय तक नहीं टिक सका जब बुड़ापेष्ट का महानगर के रूप में विकास हो गया तो एक अर्थ में प्रतिदवन्दी ने जन्म ले लिया था जिसका उद्देश समराजी के भिन भिन भागों को इखटा रखने के बदले एक को शक्ति साली बनाना था थोड़े ही समय में प्राग ने बुड़ापष्ट का अनुसरण किया और उसके बाद लैंबर्ग, लेबेच और अन्य कस्वो का नगरों के रूप में विकास हो गया इस प्रकार राष्ट्री नगरों के रूप में विक्सित कस्वे स्वतंत्र, शांश्कृतिक जीवन के समाहरण केंद्र बनते गए इससे राष्ट्री भाव को अत्याद्मिक आधार मिल गया और लोगों पर इसकी पकड जादा मजबूत हो गई अब उस इस्थिती का आना स्वभाविक था जब विभिन देशों के विशिष्ट हित सामान शाही हितों की अपेक्छा अधिक महतपून हो जाने थे एक बार जब वह इस्थिती आ गई तो आश्ट्रिया के दुरभागे पर मोहर लग गई इस विकास की प्रेक्रिया जौसेफ दुतिय की मृत्यू के समय से ही दिखने लग गई थी इसकी दुरगती कई तत्वों पर निर्भर थी कुछ का जन्म तो राज्टंत्र से ही हुआ और बाकी कुछ सामराज्य द्वारा अपनाई विदेशी राजनिती की उपच थी किसी एक शर्वमान्य भाषा के सरकारी भाषा के रूप में प्रेयोग के सिध्धान्त को तो अपनाया जा सकता था इससे साही कॉमन वेल्थ की अपचारिक एकताव पर बल देना संभव हो जाता और प्रशाशन के हाथ में एक तकनीकी उपकरण आ जाता जिसके बिना कोई भी राज्य राजनितिक इकाई के रूप में नहीं चल सकता था इसी तरीके से पाट साला आदी अन्यान्या शिक्षन संस्थानों में सर्वमान्य नागरिक्ता की भावना को जागरित किया जा सकता था ऐसे उद्देश्य को दस या बीस वर्स में प्राप्त नहीं किया जा सकता इसके लिए ठीक उसी प्रकार सताब्दियों की साधना अपेक्षित होती है जिस प्रकार उपनिवेश्वाद की सभी समस्याओं के समाधान के लिए उस छड किये गए दमन चक्र जैसे प्रचंड प्रित्नों की अपेक्षा सांति पून और समझोते की लंबी बाचित अधिक महत्पून होती है यह कहने की जरुवत नहीं है कि इन प्रस्तितियों में देश का प्रबंध और प्रशाशन व्यवस्था सकती से एक रूपता के सिध्धान्त के अनुरूप रखना चाहिए था ऐशा क्यों नहीं हुआ था बलकि ऐशा क्यों नहीं किया गया था यह देखना मेरे लिए बहुत ही उप्योगी सिधुआ मैं सोचता हो कि किसी एक तुरूटी के लिए दोशी व्यक्ति को हैव्जबर्ग सामराज्य के और टूटन के लिए जिमिदार ठहराना चाहिए किसी भी अन्य राज्य की अपेक्षा आश्ट्रिया का अस्तित्व एक मजबूत और योग्य सरकार पर अधिक निर्भर करता है हैव्जबर्ग में जातिय एक रूपता की कमी थी यही राज्य के राश्ट्रिय स्वरूप का मौलिक आधार होती है यह ऐसे राज्य के अस्तित्व की भी रक्षा करती है जिसके प्रशाषकों की प्रशाषन छमता भले ही कितनी भी थोड़ी क्यों न हो वस्तुतह कुशाषन और कुप्रशाषन के होते हुए भी प्रजा की सवभाविक निश्क्रियता के कारण ऐसा राज्य संगठित रहता है एवं अपना अस्तितु बनाये रखता है कई बार ऐशा लगता है कि ऐसे राजनितिक संगठन में जीवन का तत्व मृत प्राय है पर एक समय आता है जब मुर्दा दिखाई देने लगते हैं और मुर्दा दिखाई देने वाला यह राजय उठ खड़ा होता है और संसार के सामने अपनी विलक्छड ओजेश्वियता का चमतकारी स्वरूप पेश करता है इसके विपरित जहां आबादी समझाती है नहीं होती और जहां एक शाशक द्वारा शाशित होने के अतिरिक्त प्रजा जनों में साजे रक्त का कोई बंधन नहीं होता वहां परसिती बिलकुल भिन होती है यदि ऐसे राज्य में शाशक को कुछ कमजूरी दिखाता है तो उस जब तक ऐसे समुशक्तिसाली केंद्रिय शाशन शक्ती से दबे रहते हैं तब तक ये भावनाएं सोई रहती हैं इन चीर निद्रित जातियों की प्रितिक्वादी मूल प्रिवित्यों में निहित खतरे को केवल शताबदियों की साजी सिक्षा, शाजी परंपराओं और सा कुछ हानी रहित बनाया जा सकता है ये राजे जितने अधिक जागरुक होंगे उनकी निष्ठा केंद्री सरकार की उतनी ही अधिक योगिता और सक्ती पर निर्भर करेगी यदि उनकी निव किसी सक्तिशाली व्यक्तित्व या प्रभावशाली नेता पर आधारित होगी भ प्रवित्यों की चर्चा की है वे शताबदियों की साजी सिक्षा और अनभोगों के बाद भी मियंत्रित हो नहीं पाती है वे केवल छिप सकती है अपना रूप बदल सकती है परन्तु केंद्रीय सरकार के कमजोर पढ़ते ही एका-एक जागरित हो जाती है और उस समय अपन प्रकर्ती ने अपने हाथों से हैब्सबर्ग के सासकों की आँखों के आगे केवल एक बार एक मशाल जलाई थी जो उनके देश के भविश्य पर प्रकाश डालती थी परंतु शाशक अंधे बने रहे और फिर वह मशाल हमेशा के लिए बुझ गई जर्मन राष्ट के रोमन समराट जोसफ दुतिय ने जब अनुभव किया कि उसके सामराज्य की बाहरी सीमाओं पर पहुचा दिया गया है और यदि अपने पूरवजों की गलतियों के भयानक परिणामों का पर काबू पाने के लिए अंतिम समय तक भी कोई प्रयास नहीं किय गया तो वह समय सीगर ही करीब होगा जब बाबल यानि बेबी लॉन की राष्टिताओं द्वारा उठाया गया बवंडर उस सामराज्य को पूरी तरीके से घेर ही नहीं लेगा बलकी उलट करकर रग देगा तो यह सोचकर वह सीगर ही प्रतिकार के लिए उत्सुखोटा मा चिनावता कि उस्च मित्र ने अपने पूर्वजों की लापरवाही और असावधानी के प्रभावों को निस्क्रिये करने के लिए अलोकिक सक्ती से हर संभव प्रिवत्न किया उसने सताब्दियों में की गई छती की पूर्ति की एक दशक में करने का सफल प्रयास किया यद चांतु दस वर्स की अलप अवधी में शाषन के बाद वह तूटकर सदा की नीन सो गया और उसके साथ ही उसका काम कबर में दफन हो गया उसकी संतानों के पास उसके काम को आगे बढ़ाने के लिए न तो वांचित योगिता थी और ना ही इच्छा सकती यूरोप में जब क अजनेतिक परिसितियों ने इसे हवा नहीं दी बलकि उन शक्तियों ने इसे तेज किया जिनका मूल अस्तित्व ही विभिन जाती समू की राश्रवादी लालसाओं में नहीं था 1848 के यूरोपी आंदोलन ने लगबक सभी देशों के वर्ग संघर्ष का रूप धारण किया परन्तु आश्ट्रिया में इसने नए जाती संघर्ष का रूप धारण कर लिया वहां जर्मन आश्ट्रियन आंदोलन के मूल कारणों को भूल गए या शायद प्रारंब में उन्हें पहचानने में अशफल रहे जब बाद में उन्होंने क्रांतिकारी विद्रों में भाग लिया तो एक प्रकार से उन्होंने अपने भाग्ये पे ही मोहर लगा दी इस तरह उन्होंने अंजाने में ही पश्चिमी लोकतंत्र की उस भावनाव को जागरित करने में मदद की जिसने अल्पकाल में ही उन्हें अस्तित्व को नीव से हिला कर रख दिया डुआल राज तंत्र में राज के सार्वजनिक जीवन में केवल एक ही भासा के प्रयोग की मौलिक आवशक्ता पर जोर देने की बजाए प्रतिनिधी संसदिय संस्था की स्थापना करना जर्मन भावनाव की प्रधानता पर पहली चोट थी उस छड से ही राज का सीग्र पतन भी निश्चित हो गया था बाद का घटना करम तो सामराज के एतिहाशिक आवशान के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं था वी श्रिंखलन के करम में और उसकी प्रक्रिया को देखना एक दुखद परंतु एक सिक्षप्रद अनुभव था इ अपनी असमर्थता को लोग देवी इच्छा का नाम दे देते हैं आश्ट्रिया में इन लक्षणों को देखकर यही लगता है कि देवताओं ने आश्ट्रिया के सरुनास के आदेश दे दिये हैं इस विसे पर अधिक विस्तार से चर्चा करना पुस्तक के छेतर से बाहर हो इसके अतिरेक्ट इन घटनाओं के अध्यान से मुझे अपने राजनितिक द्रिष्टी कोण को आधार प्रदान करने में भी मदत मिली राजे की इन गिंती हुई संस्थाओं में से सबसे अधिक इसपष्ट रूप से द्रिष्टिगत होने वाली संसत थी इसे ही आश्ट्रिया में राई सैट या साही परिसत कहा जाता था यह संस्था की पक्की नीव थी परन्तु इसका पतन मंद द्रिष्टी फिलिस्तिन को भी नजर आया इस समस्थी निकाय का स्वरूप इस पश्टतेया क्लासिकी प्रजातंत्र की जननी इंगलेंड के निकाय सा था ऐसा लगता था कि जैसे इस संपूर्ण संगठन को लगुतम परिवर्तन के साथ जियों का जियों आश्ट्रिया में प्रतिस्थापित कर दिया गया था ब्रिटीस दुषद्निय पदिती के आश्ट्रियन प्रतिरूप के अंतरगत वियेना में चेमबर अफ डिप्टीज और हाउस अफ लॉर्ड्स इस्थापित किये गए सदन समझे जाने वाले भवन अपने आप में कुछ भिन्न थे वैरी ने देब वहां की एक नदी के किनारे अपने महल बनाएं इसे ही हाउसेस ऑफ पार्लियमेंट कहते हैं वह अपनी गतिविधी के निर्धारण के लिए ब्रिटीस सामराजे से प्रेणा और प्रोचसाहन ले सकता था अपने सुन्दर, भवन, 1200 खिडकियों, जरोखों और इस्तंभों को सजाने धजाने के लिए उसे उस इतिहास से पर्याप्त सामगरी मिल गई थी भवन में रखी सुर्मय, प्रतिमाओं और राष्ट के गौरव को चित्रित करने वाले चित्रकला के उत्कृष्ट नमूनों में हाउस ओफ कॉमन्ज एक मंदिर का रूप दे दिया था वियेना को पहली कठनाई का सामना तब करना पड़ा जब डैनिस वास्तुकार हंसन को प्रतिनिधी सभा के बैटको के लिए बनवाये जा रहे संग मरमर के तिकोने भवन की रूप रेखा तयार करने के लिए तथा अपनी योजना को अलंकरित रूप देने के लिए संसार के प्राचीन क्लाशिकी विसियों की ओर देखना पड़ा पश्मी प्रजातंत्र के इस मुरम में तिर्थ मंदिर को युनानी तथा रोमन कुट नितिग्यों और दारसिनिक्यों की मूर्तियों और चित्रों से सजाया गया था यह सब व्यंग्ये के प्रतिक के रूप में बनाया गया था दोनों प्राचीन सदनों पर रत के घोड़े चड़े हैं जो चारो दिसाओं की और भुमंडल को खीचते हुए एक दूसरे से विलग हो रहे हैं उस भवन की दिवारों के अंदर जिस प्रकार की गतिविधियां चल रही थी उनका प्रतिविंबन इससे बहतर और क्या ही हो सकता था वियेना के भवन को सजाने में आश्ट्रिया को चितरित करना वहां की राश्ट्री भावना की विरुद्ध था इस प्रकार की सजावट से उनका अपमान होता और इससे प्रजग के उत्तेजित होने की संभावना होती लगभग यही इस्थिती जर्मनी की थी बैलेट द्वारा निर्मित राइग श्टैग तब तक जर्मन लोगों को सौप नहीं दिया गया जब तक कि विशुयुद की तोपें नहीं गूजी युद में ही इसे एक शिला लेख द्वारा जर्मनी को समर्पित कर दिया गया मेरी आयू अभी 20 वर्सकी भी नहीं थी कि मैंने फ्रेंज जन्स्त्रिंग इस्थित महल में चेंबर आफ डिप्टीज को देखने और सुनने के लिए प्रवेश किया पहले ही अनुभव ने मुझ में इसके प्रती ग्रिणा की गहरी भावना भर दी मैंने हमेशा शंशत से ग्रिणा की थी परन्तु यह घ्रिडा उस संस्था से नहीं थी क्योकि मैं राजनितिक स्वाधिन्ता के आदर्सों का सम्मान करने वाली किसी अन्य प्रकार की सासन पद्दिती की कल्पना ही नहीं कर सकता था यही कारण है कि हैब्सबर्ग सदन को किसी प्रकार की ताना साही की संभावित सासन प्रणाली के रूप में देख कर मेरे लिए सच्चाई और तर्क के विरुद एक अपराद करना था ब्रिटिस संसद की मैं कुछ प्रस्दा करता था संसद यह सासन प्रणाली के प्रती मेरी उचधारणा बनाए रखने में उसने योगदान दिया इस सासन पद्धिती में मैं इस प्रकार सम्मोहित हुआ कि अपनी जवानी के दिनों में अखबार के गंभीर अध्यान से ग्रहण किये प्रभावों की भी उपेक्षा करने लगा वस्तुतह जिस प्रसंसनिये तरीके से संसद लोकसभा अपनी कारिवाई चलाती थी और जिसकी परिचर्चा आश्ट्रियन प्रेस बड़ी सुन्दर तरीके से करता था उससे किसी का भी प्रभावित होना श्रभाविक ही था मैं अपने आप से पूछा करता इस प्रजातंत्रिय साशन पद्धिती को छोड़ कर साशन चलाने का क्या कोई बहतर तरीका हो सकता है यहां यहां लेखनी है कि इन्ही धारणाओं ने मुझमें आश्ट्रियन पार्लियमेंट के विरुद सतरुता के भाव उत्पन किये यहां संसदिय सरकार जिस रूप से चल रही थी मुझह वहां अपने आप महान आदर्स की विरुद लगती थी इसके अतिरिक्त निमलिखित परस्थितियों ने भी मेरे द्रिश्टिकोंड को प्रभावित किया आश्ट्रियन राज्य में जर्मन जाती का भाग संसद में उसकी स्थिती पर निर्भर करता था गुप्त मतदान द्वारा वैश्क मतदिकार को लागू करने के समय तक संसद में जर्मन प्रतिनिधियों का भाउमत था हालाकि यह भाउमत बहुत पर्याप्त नहीं था राश्ट्रिय महत्व के प्रश्णों की चर्चा होने पर सदेव एक प्रकार की अनिश्चितता बनी रहती थी क्योंकि जर्मन तत्व के सोसल डेमोक्रेटिक सदस्यों पर विश्वास नहीं किया जा सकता था जर्मन तत्व से संबंधित महतपूर्ण विसियों पर सोसल डेमोक्रेटों का रुख हमेशा जर्मन विरोधी होता था क्योंकि उन्हें राष्ट्रिय समिदायों में अपने अनुवाईयों को खोने का खत्रा रहता था वैस्क मत अधिकार के लागू होने से पहले सोसल डेमोक्रेटिक पार्टी को उस समय जर्मन दल नहीं कहा जा सकता था वैस्क मत अधिकार के लागू होने से जर्मन तत्व की शुद्धतह संख्यागत प्रधानता भी समाप्त हो गई आश्ट्रियन राजे के वे जर्मनी करण करने का मार्ग प्रशष्ट हो गया आत्मरक्षण की राश्ट्रिय भावना से प्रेरित होने पर मेरे लिए ऐसी प्रतिनिधी सभा का स्वागत करना असंभा हो गया जिसमें जर्मन तत्व का वास्त्विक प्रतिनिधित्व न हो और सोसल डेमोक्रेटिक वर्ग द्वारा हमेशा धोखा दिया जाता हो इसके अतिरिक्त कई अन्य दोस भी थे जिने सामानने तह संसदिय व्यवस्था का परिणाम नहीं कहा जा सकता था बलकि वे तो विशेश रूप से आश्ट्रियन राजे की ही देन थे मुझे अभी विश्वास था कि प्रतिनिधित्व सदन में जब तक जर्मन बहुमत सुनिश्चित नहीं किया जाता और आश्ट्रियन राजे का अस्तितो बना रहता है तब तक ऐसी विवस्था के विरोध करने का कोई लाब नहीं इस पवित्र और विवादास पद सदन में जब मैंने पहली बार प्रवेश किया तो इसके संबंध में मेरा सामाने द्रिश्टिकोड ऐसा ही था मेरे लिए यह केवल इसलिए पवित्र था क्योंकि उस मनमोहक भवन की सुन्दरता बहुत चमकीली थी भवन क्या था जर्मन मिट्टी पर एक युनानी चमतकार था परन्तु एक घृडित द्रिश्ट को देख कर मैं विचलित हो उठा और मेरी धारणा डगमगाने लगी सदन में कई सो प्रतिनिधी एक अत्यन्त आर्थिक महत्व की समस्या पर विचार करने के लिए उपस्थित थे और प्रतेक प्रतिनिधी को अपनी बात कहने का अधिकार था इस एक दिन के अनुभों ने मुझे चिंतन की इतनी अधिक सामगरी प्रदान की कि बाद में मैं कई सप्ताहों तक इस पर विचार कर सकता था सदन में सदस्यों की परिचर्चा का बौधिक इस्तर बहुत ही नीचा था कई बार तो वक्ताओं की बात बिल्कुल समझ ही नहीं आती थी उपस्तिस सदस्यों में से अनेक तो जर्मन भासा बोलने की बजाए अपनी ही सलाव भासा बोलते थे इस तरह मुझे वह सब अपने कानोंप से सुनने का आउसर मिल गया जिसके बारे में मैं अब तक समाचार पत्रों पढ़ता आ रहा था मुझे साफ दिखाई दिया कि सदन में सदस्यों के रूप में लोगों का एक जमगट था और सभी एक दूसरे पर चिलाते और गुर्राते थे दैनिय स्थिती में बैठा हुआ एक व्रिद व्यक्ति रह रह कर घंटी बजाता जिसे अध्यक्च कहते हैं और सांती की अपील करता तथा उपदेश और गंभीर चेतावनिया देता हुआ सदस्यों से सदन की गरिमा बनाए रखने के लिए बार-बार आगरह कर रहा होता यह सब देखकर मैं अपनी हसी को रोक नहीं सका कई सबता बाद मैं एक बार फिर सदन में गया अब तो उसका रूप ही बदल गया इतना अलग की यहा पहचानना कठिन था की यह वही जगह है सारा हाल पूरी तरह कैसे खाली था सदस्यों से नीचे के तल के दूसरे कमरों में सो रहे थे कुछ डिप्टी ही अपनी जगह पर बैठे हुए थे जो एक दूसरे के साथ उबासिया और जवाईया ले रहे थे एक सदस्य भासड जाड रहा था उपाध्यक्षी ही सभापती के आसन पर बैठा हुआ था जैसे ही उसने चारो और मुड कर देखा त्यों ही उसकी मुद्रा से इस्पष्ट हो गया कि वहा उब रहा है मैंने सारे मसले पर गंभीरता से विचार करना सुरू कर दिया जब कभी मेरे पास खाली समय होता तो मैं संसद भवन में चला जाता और वहां दृष्ट को सांती पूर्वक और ध्यान से देखता मैं भाशनों को भी सुनता और वे जितने भी समझ आ सकते थे उतना उन्हें समझने की चेश्टा करता तथा विभिन जातियों वाले रंग बिरंगे राजियों के निरवाचित प्रतिनिधियों की समझ में आने वाली विशिष्टाओं का कुछ न कुछ अध्यान करता मैंने जो कुछ अपनी आखों से देखा उसके आधार पर ही आगे चलकर मैंने अपने विचार इस्थिर किये थे संसदिय संस्था के चरित्र के बारे में मैं एक वर्स का गंभीर अध्यान मेरी पूरु धारणाओं के बदलने या उन्हें पूरी तरह समाप्त करने के लिए पर्याप्त था अब मैं केवल उस विक्रित रूप का ही विरोध नहीं करता था जो आश्ट्रिया में संसदिय प्रतिनिधितु को सिधान्त का रूप धारण कर चुका था बलकि मेरे लिए तो यह विवस्था को स्विकार करना ही असंभव हो चुका था उस समय तक मैं यह नहीं मानता था कि आश्ट्रियान संसद के सभी इदोष जर्मन भहुमत के अभाव के कारण थे परन्तु अब मैंने जाना कि यह संसथा अपने आप में स्वरूप और कार्यपदिती दोनों ही द्रिष्टियों से दोस पूर्ण थी मेरे दिमाग में कई समस्य आयाई मैंने प्रजातंत्रिय सिध्धांत भहुमत से निर्णय का बारीकी से अध्यन किया और उतना ही साधानी से उन सज्जनों के बौधिक और नैतिक इस्तर पर नैतिक इस्तर का भी विशले सड किया जिन्हें राष्ट को निर्वाचित प्रतिनिधियों के रूप में इन संस्थाओं को चलाने की जिम्मेदारी सौपी गई है इससे मुझे एक ही समय में संस्था को और संस्था को बनाने चलाने वालों को जानने का अउसर मिल गया इस तरह से कुछ ही वर्सों में अपने समय की एक संस्था संसदिय डिप्टी जिसका उस समय बहुत कम आदर था उसको जानने का मुझे अच्छा मौका मिल गया इस विशे से मैंने एक स्पष्ट और सही धाना बना ली उस समय इस संस्था का जो चित्र मेरे मस्तिस्क में बना था उसे मैंने अब तक नहीं बदला है यथार्थ जीवन के लिए आप एक सिक्छा ने एक बार फिर मुझे सिध्धान्त के पंजे में जकड जाने से बचा लिया यहाँ यह उलेखनिय है कि यद्धिपी सिध्धान्त की यह जकड अपने आप में मानव पतन का निश्चित कारण है तथा पी अपने प्रारंभिक स्वरूप में यह लोगों को इस प्रकार लुबाती है कि लोग उसके आकरसंड से बच नहीं पाते आज पश्चिमी यूरोप में प्रजा पर जिस तरह सासन होता है वह माक्सवाद का अग्रगामी रूप है यथार्थ में अतीत अर्थात बीते समय पर विचार किये बिना भविश्य की कल्पना ही नहीं की जा सकती प्रजा तंत्र वह जन्म भूमी है जिसमें माक्सवादी दुनिया की महमारी के जिवाडू बढ़ते और फैलते रहे हैं संसदिये प्रजा तंत्र को लागू करने से वहां दोशों और बुराईयों का व्यापक प्रसार हुआ लोगों में अपने दोशों को देखने की और उन्हें दूर करने की प्रिवित्या तो वहां सदा के लिए पहले ही नश्ट हो चुकी थी मैं इसे अपना सवभागे मानता हूँ की इस समस्या की जानकारी मुझे वियना में ही मिल गई यदि कहीं मैं उस समय जरमणी में होता तो मुझे वहां आसानी से बहकने वाला समधान मिल जाता यदि मैं बर्लीन में होता जहां मैंने पहली बार जाने का यह संस्था जिसे हम संसत कहते हैं सर्वता व्यर्थ की चीज है तो मैं भी बाकी लोगों की तरह इसके विपूरीत विश्वास कर लेता कि यह संस्था अच्छे गुडों के बिना नहीं टिकी है और लोगों तथा सामराजी की मुक्ति शाही सत्ता के सिध्धान्त की मजबूती से ही संभव है वस्तुत है ऐसा विश्वास रखने वाले ना तो अपने समय की प्रवित्यों को पहचानते थे और नहीं लोगों की इच्छाओं के जानकार थे आश्ट्रिया में किसी को पत भ्रष्ट करना इतना असान नहीं था वहाँ एक गलती से दूसरी गलती करना प्राय असंभव था यदि संसद बेकार थी तो हैब्सबर्ग उससे भी बुरा था कम से कम उससे किसी तरह बहतर तो नहीं था संसदिय व्यवस्था को नकारने से समस्या का समाधान नहीं हो सकता था अब तूरंत प्रश्ण यह उठता है कि क्या वियानी संसद को छोड़ने और उसे समाप्त करने का परिणाम यह नहीं होगा कि सारी शक्तियां हैब्सबर्ग के हाथों में चली जाएगी मेरे लिए तो विशेश रूप से यह विचार कष्ट प्रत था वस्तुतह यह समस्या आश्ट्रिया के संदर में विशेश जटिल थी जब मैं अभी कच्छी उम्र का युवा ही था तभी मुझे मजबूरी में इस प्रश्ण के अनिवारे परिणामों पर गहराई से विचार करना पड़ा वस्तुतह सामानने परिस्तितियों में मैं ऐसा कभी नहीं करता परंतु इस्तिति के जिस पक्छ ने मुझे सबसे अधिक प्रभावित किया और गंबिरता से सोचने के लिए मजबूर किया वह यहा है कि प्रतिनिधी कहलाए जाने वाले इस सदन में किसी भी सदस्य की कोई व्यक्तिगत जिम्मेदारी ही नहीं थी संसद यूं तो ना कोई ऐसा कानून पास करती है और ना ही कोई ऐसा आदेश जारी करती है कि जिसके परिडाम अत्यंत भयंकर हो सकते हैं परन्तु यदि ऐसा कुछ हो जाए तो वह उसकी जिम्मेदारी ही नहीं लेती है किसी को जवाब दे नहीं बनाया जा सकता था कोई भी निश्चित रूप से यह नहीं कह सकता कि कोई मंत्री मंडल विपत्ति धाने पर अथवा अपनी जिम्मेदारी न निभाने पर अपना पच छोड़ दे अच्छा छोड़िये या हम कह सकते हैं कि जिम्मेदारी का पूरी तरह से निर्वात होता हो जब कोई नया मोर्चा बन जाता है या संसद का विख्टन हो जाता है तो क्या प्रशाशन ठप हो जाता है क्या जिम्मेदारी के सिध्धान्त का अर्थ निश्चित व्यक्ति की जिम्मेदारी क्या तिरिक्त भी कुछ हो सकता है क्या किसी संसदिय सरकार के नेताओं को वास्तों में किसी काम के लिए जिम्यदा ठहराना संभव है क्या बहुत बड़ी संख्या वाले डिप्टियों इच्छाओं आग्याओं या स्विकृतियों के परिणामों के लिए उनमें से किसी को दोसी ठहराया जा सकता है क्या एक कुटनितिग्य का काम यह है कि वह रचनात्मक विचारों एवं योजनाओं को मूर्त रूप देने की बजाय मूर्खों के जुंड को ही वह सबसमस्ता रहे क्या उसका यह काम है कि वह मुर्खों की इसलिए सेवा करे और उन्हें पुछकारता रहे ताकि वह उसे अपनी उदार सहमती परदान करे क्या एक राजनेता का अनिवार गुड यह नहीं है कि वह बड़ी-बड़ी राजनितिक युक्तियों पर मनन करने की और उन्हें विवारिक रूप से लागू करने की कला में निपुड हो विचार्णिय तत्थ है कि क्या एक ऐसी सभा में अपनी नीती को पारित तथा लागू कराने के लिए वांचित मतों का बहुमत प्राप्त न कर सकने वाला राजनेता अयोग्य है जिस सभा का गठन चुनाव पद्धिती के आकस्मिक परिणाम सरूप हुआ है और वह चुनाव पद्धिती जिसका इमांदारी से निर्वाही नहीं किया गया है क्या आज तक कभी ऐसा हुआ है कि किसी सभा ने किसी महान राजनितिक आवधारणा को लागू करने के पहले उसका मुल्यंकन किया हो उसके महत्व की पुष्टी की हो और उसकी सफलता का अनुमान लगाया हो तो इस भाग में दोस्तों यहीं तक और अब अगले भाग में आगे देखेंगे तो थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो प्लीस लाइक सब्सक्राइब और कमेंट